दो बार लगाएँ और करें अपने बालों का झड़ना जड़ से बंद। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करते हैं तो आपका बालों का झड़ना पूरी तरीके से बंद हो जाएगा और आपके बाल लंबे घने होने लगेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में और मैं हूं तनु। हर कोई महिला अपने झड़ते बालों से परेशान है, लेकिन अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आज मैं आपको बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव रेमेडी बताने वाली हूँ। अगर आप इसका इस्तेमाल दो बार करते हैं हफ्ते में तो आपके बालों का झड़ना पूरी तरीके से रुक जाएगा और आपके बाल मजबूत होंगे, घने होंगे। लेकिन वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि आपको वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। फ्रेंड्स, इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको दो चीज़ों की ज़रूरत है। पहली करी पत्ता और दूसरा दही। दही हम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि ये हेयर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये आपके बालों को सिल्की, सॉफ्ट, शाइनी, स्मूथ बनाता है, साथ ही साथ बेहतर कंडीशनर रूप का भी काम करता है। तो दही बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है हमारे बालों के लिए। तो मैं यहाँ पर दही का इस्तेमाल कर रही हूँ और आप दही कैसा भी ले सकते हैं, खट्टा मीठा जो आपके घर पर अवेलेबल हो आप वो दही ले सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और इसके बाद जो हम लेंगे वो है करी पत्ता। ये मैं करी पत्ता मार्केट से लेकर आई थी। आपके पास करी पत्ता नहीं है तो आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा, पाँच रुपए का बहुत सारा मिल जाता है। आपको सिर्फ एक मुट्ठी जो है करी पत्ता लेना है। मैंने इसको धुल लिया था अच्छे से ताकि इसमें कोई भी गंदगी ना रहे। अगर हम बिना धुले ही इसका यूज़ कर लेते तो इससे हमारे बालों में कुछ इन्फेक्शन भी हो सकता है, क्योंकि गंदगी का साफ़ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब हम इसको मिक्सी जार में डालकर पीस लेंगे। कुछ लोगों की शिकायत आई थी कि दी जब हम इसको पीसते हैं तो ये अच्छे से पीसता नहीं है, तो आप सिल होती है ना तो सिल पे पीस लें, जैसे चटनी बनाते हैं सिल पर, आप उस तरीके से भी इसको पीस सकते हैं। लेकिन मेरा अच्छे से पीस जाता है। तो देखिए ये हमारा बन के तैयार हो गया है। अब इसके बाद हमें इसमें दही को ऐड करना है। बस आपको सिर्फ दो ही चीज़ें चाहिए, करी पत्ता और दही। और ये देखिए कितनी आसानी से बन गया, पाँच मिनट नहीं लगते हैं इसको बनाने में और आसानी से ये बन भी जाता है। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपके बाल बहुत ही ज़्यादा मजबूत होते हैं, पूरी तरीके से पोषण मिलता है और आपके बाल बहुत ही ज़्यादा पतले होते जा रहे हैं तो वो भी रुक जाता है, क्योंकि करे पत्ते में प्रोटीन होता है। इसको लगाना बहुत आसान है, लेकिन उससे पहले मैं जब अप्लाई करती हूँ तो मैं यहाँ पर चावल का पानी इस्तेमाल कर रही हूँ। बहुत टाइम से चावल का पानी इस्तेमाल कर रही हूँ, कम से कम मुझे पंद्रह बीस दिन हो गए हैं। तो पहले मैं यहाँ पर चावल का पानी स्प्रे कर रही हूँ अपने स्कैल्प में। जब थोड़े से गीले हो जाएंगे तो उसके बाद जो है मैं दही का पेस्ट अपने बालों में लगाऊंगी।
तो अगर आप कोई भी टोनर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप वो पहले लगा सकते हैं, दस मिनट पहले लगा लीजिए। टोनर का इस्तेमाल करते हैं तो आप कोई भी टोनर ले सकते हैं, प्याज का टोनर ले सकते हैं, अदरक अदरक का टोनर ले सकते हैं और मैंने आपको बताया था भृंगराज का टोनर वो ले सकते हैं। आप कोई सा भी टोनर ले सकते हैं और अपने बालों में लगा सकते हैं। और उसके बाद 10 मिनट हो जाए तो उसके बाद आप इस पेस्ट को अपने बालों में लगा लीजिए। आपको सिर्फ स्कैल्प में लगाना है, आपको पूरे बालों में नहीं लगाना है, इस बात का आप ध्यान रखें। ठीक है फ्रेंड्स, आपको सिर्फ अपने स्कैल्प में लगाना है, आपको पूरे लेंथ में बिल्कुल भी नहीं लगाना है। करी पत्ता में प्रोटीन होता है, विटामिन होता है और बीटा कैरोटीन होता है। जो ये सारे पोषक तत्व होते हैं ना, हमारे बालों को मजबूती प्रदान करते हैं, साथ ही साथ खूबसूरत बनाते हैं, लंबा बनाते हैं और घना बनाते हैं। और इसके साथ साथ इसमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, एंटी डायबिटिक होती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। बहुत अच्छा सोर्स है हमारे बालों के लिए। अगर आप कोई बेहतरीन रेमेडी ढूंढ रहे हैं हेयर फॉल के लिए, जिस जिससे आपका हेयर फॉल रुक जाए, तो फ्रेंड्स इससे अच्छी और कोई रेमेडी नहीं हो सकती। आप इस रेमेडी को ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल करें। और फ्रेंड्स, ठंड का समय आ गया है या फिर कोई प्रेग्नेंट है या अभी डिलीवरी हुई है तो ज़्यादा देर बिल्कुल भी ना रखें, क्योंकि उससे ठंड लग सकती है। आप प्रेग्नेंट हैं या फिर डिलीवरी हुई है अभी हाल ही के दिनों में, तो सिर्फ 10 से 15 मिनट ही अपने बालों में लगाएं, ज़्यादा देर बिल्कुल भी ना रखें। और जो ठीक ठाक लोग हैं, हेल्दी लोग हैं, तो वो आधे घंटे रख सकते हैं, लेकिन ठंड के समय में जितना कम रखेंगे उतना ही अच्छा रहेगा, क्योंकि अगर ठंड लग जाएगी तो फिर आपको सर्दी जुकाम भी हो सकता है, तबीयत ख़राब हो सकती है। अब बालों को सही करने के चक्कर में कहीं आपकी सेहत ख़राब ना हो जाए, तो इस बात का ध्यान रखें। अगर दही आपको बहुत ज़्यादा ठंडा लगता है तो सिर्फ आप पाँच या दस मिनट रख सकते हैं, लेकिन आपको फिर भी फ़ायदा करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए मैंने आगे पूरे बालों में लगा लिया है, अब पीछे बालों की लेंथ में लगा रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है, अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपने देखा बनाना कितना आसान है। तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। और अब मैं यहाँ पर सिर्फ पाँच या दस मिनट रखूँगी अपने बालों में। मैंने अच्छे से जूड़ा भी बना लिया है। और ये देखिए मैं जो बचा कुचा है तो वो और अच्छे से अपने बालों में आके स्कैल्प में लगा दे रही हूँ। आगे से बाल छूट गए हैं ना मेरे, तो मैं वहाँ पर अप्लाई कर रही हूँ। तो इस तरीके से आप अप्लाई कर लीजिए। और आप इस रेमेडी को हफ्ते में दो बार यूज़ करें, ज़्यादा यूज़ ना करें क्योंकि ठंड का समय है। ज़्यादा यूज़ करेंगे तो आपको ठंड लग सकती है। और दस मिनट होने के बाद आप माइल्ड शैम्पू से अपने हेयर वॉश कर लीजिए। फ्रेंड्स, अगर आप ज़्यादा केमिकल वाले शैम्पू यूज़ कर रहे हैं तो आप ये ज़रूर देख लें कि ज़्यादा केमिकल यूज़ करते हैं तो हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं। तो आप हर्बल शैम्पू लीजिए जिनमें केमिकल कम हो, आप वो शैम्पू यूज़ करिए, उससे बाल हमारे डैमेज भी नहीं होंगे और ख़राब भी नहीं होंगे। क्योंकि हम बहुत तरीके के केमिकल वाले ट्रीटमेंट भी कराते हैं, साथ ही साथ केमिकल वाला शैम्पू भी यूज़ करते हैं, तो उससे हमारे बाल ख़राब पे ख़राब होते जाते हैं। और फ्रेंड्स, जब आप हेयर वॉश कर लें पानी से तो आपको ड्रायर बिल्कुल भी नहीं अपने बालों में लगाना है, आपको ऐसे ही बाल सुखाने हैं, क्योंकि ड्रायर से भी हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा रूखे सूखे और बेजान हो जाते हैं। तो आई होप फ्रेंड्स आपको आज का वीडियो यूज़फुल लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी यूज़फुल लगा है तो एक लाइक ज़रूर करें और फ्रेंड्स लोगों में ज़रूर शेयर करें। और इस वीडियो से रिलेटेड कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और आप मेरे चैनल पे नए हैं या फिर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बराबर में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन पहुंचे आपको सबसे पहले और आप मेरी वीडियो को देख पाएँ। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।